तो माय डियर स्टूडेंट, फाइनली इसी वर्ष 2023 और 24 के सेशन का हिस्ट्री का पूरा का पूरा model paper question paper लेकर आ चुका हूं, जो कि BA 5th semester का ये इतिहास का फर्स्ट पेपर है। जिन भी छात्रों की परीक्षा आने वाले दिनों में है उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। उनको पता चलेगा कि भैया हिस्ट्री का पेपर कैसे आता है फिफ्थ सेमेस्टर में और उसमें से कौन-कौन से प्रश्न हैं जो कि आपकी भी परीक्षा में आने वाले हैं, ठीक है। तो ये आपको जानकारी मिलेगी, तो एंड तक जरूर देखते रहिएगा। इसमें से कई सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि आपकी भी परीक्षा में आने वाले हैं, क्योंकि वो रिपीटेड होते हैं, ठीक है। तो उनको हम आपको बताएंगे, तो उनको जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले पढ़ लीजिए बीए के जो भी छात्र थर्ड ईयर वाले हैं और जिनका सेमेस्टर फिफ्थ है, ठीक है। थर्ड ईयर में ही फिफ्थ सेमेस्टर आता है, ठीक है। और ये इसी वर्ष का पेपर है, ठीक है। अभी रिसेंटली पेपर भी हुआ है। और पेपर का नाम मतलब कि आपके जो सब्जेक्ट का नाम, उसका नाम एनिशियंट, ठीक है, इंडियन हिस्ट्री है। और जो आपका पेपर का नाम है वो state economy and society of ancient India है, ठीक है। इसको मैच कर लीजिएगा, पेपर फर्स्ट है, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। पूरी जानकारी आपको जब तक नहीं होगी तब तक आप कंफ्यूज ही रहेंगे, ठीक है। 75 नंबर का पूर्णांक था और पूरी दिशा निर्देश यहाँ पर ऊपर दी जाएंगी, कितने शब्दों में कितने, ए, प्रश्न का उत्तर देना है और कितने नंबर मिलेंगे। तो सबसे पहले अति लघु उत्तर डिस्कस करेंगे, फिर उसके बाद लघु, फिर दीर्घ। तो पहला प्रश्न है भैया कि वर्ण किसे कहते हैं। देखिए वर्ण अलग-अलग, भाई हिंदी में वर्ण कोई दूसरी चीज़ मतलब किसी, ए, परिभाषा अलग है और यही वर्ण आपका जो इतिहास में है ये अलग चीज़ है, वही हिंदी में अलग-अलग है, लेकिन यहाँ पर इतिहास है तो इतिहास के बारे में जानते हैं, ठीक है। तो इसका उत्तर सिंपल सा आप लोग लिखना है, ठीक है, कि जो वर्ण है प्राचीन काल में वर्ण व्यवस्था थी, जो पहले का काल था यानी कि आज से 100, 200, 500, 600 साल से पहले की बात है, तब क्या था, प्राचीन काल में वर्ण व्यवस्था चलती थी, ठीक है। इसमें समाज को विभिन्न पद के क्रम के अनुसार वर्गीकृत किया जाता था, ठीक है, जो व्यक्ति के पेशे और त्वचा के रंग पर आधारित थे, क्योंकि संस्कृत भाषा में वर्ण का अर्थ रंग होता है। तो इस प्रकार सिंपल सी परिभाषा लिखेंगे। हालांकि ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, तो इसको हम इंपॉर्टेंट कैटेगरी में रखेंगे। ये प्रश्न आपकी परीक्षा में रिपीट हो सकता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो इस पॉइंट को जरूर ध्यान रखेंगे, जो पहला का समय था यानी कि दो चार पाँच सौ साल पहले, सौ साल पहले, दो सौ साल पहले, ठीक है, प्राचीन काल में क्या सिस्टम था, वर्ण व्यवस्था थी, ठीक है। वर्ण व्यवस्था जो थी ना, वो समाज में जितने भी लोग थे उनके पदा मतलब उनके पद के, आ, क्रम के अनुसार के उनको उस हिसाब से बांटा गया था, ठीक है, कि वो किस हिसाब के गोरे हैं, काले हैं, त्वचा है कैसी है, ये सब पे उनको रंग के आधार पर उनको डिवाइड किया गया, क्योंकि संस्कृत भाषा में जो वर्ण शब्द है इसका मतलब होता है रंग, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तक्षशिला, ये क्वेश्चन मैंने देखा है कई बार रिपीटेड है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये लगातार रिपीट हुआ है कई परीक्षाओं में, तो इसको जरूर फोकस करना है, ठीक है। तो चलिए इसका उत्तर जानते हैं। तक्ष जो तक्षशिला है प्राचीन भारत में यानी कि जो पहले आज से 100-200 साल पहले की बात, प्राचीन शब्द आ जाए तो मान लीजिए पुराना, ठीक है, आज से कई साल पहले की बात है, पचास साठ साल साल अस्सी साल से पहले की बात है, ठीक है। तो भारत में गंधार देश की राजधानी और शिक्षा का प्रमुख केंद्र था। क्या? तक्षशिला जो है पाकिस्तान में एक शहर है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। प्राचीन भारत में गंधार देश की राजधानी और शिक्षा का प्रमुख केंद्र था तक्षशिला, ठीक है। यहाँ का विश्वविद्यालय विश्व के प्राचीन प्राचीनतम विश्वविद्यालय में शामिल है। यह हिंदू एवं बौद्ध दोनों के लिए महत्व का केंद्र था, ठीक है। चाणक्य यहाँ पर आचार्य थे, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। और 405 ईसा पूर्व में फहान नाम का एक जो ठीक है, बोल सकते हैं कि इंसान था, ठीक है, ये यहाँ पर आया था, ठीक है। तो तक्षशिला एक तरीके से बोल सकते हैं पाकिस्तान में एक स्थान, एक स्थान है जो कि प्राचीन भारत में गंधार देश की राजधानी और शिक्षा का एक प्रमुख केंद्र था, ठीक है, एक तरीके से विश्वविद्यालय था, ठीक है। चलिए सिंपल सा परिचय बताइए भाई, अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन है तो इतना ही उत्तर लिखेंगे छोटा सा, ठीक है। कोष ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता है, तो इसको आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, बेशक आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो इसको तो भैया हम इग्नोर करेंगे, ठीक है। अगला भी क्वेश्चन कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, इस बार न्यू क्वेश्चन इंक्लूड हुआ है, त्रि, ठीक है, त्रिऋण क्या है, तो इसको भी हम इग्नोर ही करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन टॉप लेवल का जो कि हमेशा रिपीट ही रिपीट होता है, ठीक है, गृहस्थ आश्रम। सबसे पहले आपको जानना जरूरी है कि आश्रम, पहले तो आपको आश्रम के बारे में जानना चाहिए, ठीक है। तो आश्रम चार प्रकार के होते हैं, कौन कौन से? चार प्रकार के होते हैं, तो इनके बारे में भी हम आपको बताएंगे, क्योंकि भाई आश्रम से जुड़ा क्वेश्चन आपके परीक्षा में फंसेगा फंसेगा, ठीक है। किसी का जीवन है, ठीक है, और उसके जीवन के चार आश्रम में डिवाइड किया गया है, ठीक है, कितने में? चार आश्रम में, ठीक है। तो वो कौन कौन से हैं उनके बारे में जानते हैं, ठीक है, चलिए जानते हैं। नंबर एक पे है आपका ब्रह्मचर्य आश्रम, कौन सा है? ब्रह्मचर्य आश्रम, ओके। दूसरे नंबर पर है गृहस्थ आश्रम, और तीसरे नंबर पर है वानप्रस्थ आश्रम, और चौथे नंबर पर है संन्यास आश्रम, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन ये कह रहा है कि भैया हमें सिर्फ और सिर्फ चाहिए गृहस्थ आश्रम के बारे में जानकारी। आश्रम कितने प्रकार के होते हैं? चार होते हैं, ठीक है। तो पहला मैंने आपको ही बता दिया, ध्यान से सुन लीजिए। हो सकता है कि इसमें भाई इस पेपर में गृहस्थ आश्रम आ गया है, आपकी परीक्षा में हो सकता है ब्रह्मचर्य आश्रम आ जाए, हो सकता है वानप्रस्थ आ जाए, या फिर संन्यास आ जाए। तो तीनों के बारे में अच्छे से तैयार कर लेना, ठीक है। पहला ब्रह्मचर्य हो गया, ठीक है, और दूसरा जो आपका हो गया वो आपका हो गया गृहस्थ आश्रम, जो कि यही वाला, ठीक है, ठीक है, गृहस्थ वाला। और तीसरा जो आपका आ जाएगा वो वानप्रस्थ होता है, ठीक है। इनके बारे में थोड़ा थोड़ा परिचय पढ़ लेंगे तो आपको ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। और चौथा आपका संन्यास हो गया। तो गृहस्थ आश्रम के बारे में थोड़ा परिचय हम आपको बता दे रहे हैं, ध्यान से सुन लीजिए, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ओके। चलिए मेन पॉइंट पाइए। ये सब इंसान के ही एक मतलब कि जीवन का जो जीवन होता है उसका एक भाग ही है, ठीक है। गृहस्थ आश्रम चार आस-, मतलब कि चार भाग ही हैं, भाग हैं एक इंसान के जीवन के, कोई भी इंसान हो। तो गृहस्थ आश्रम व्यक्ति के जीवन का वह भाग है जिस पर उसके या फिर उसकी परिवार की, समाज की और राष्ट्र की उन्नति निर्भर करती है। मतलब कि गृहस्थ आश्रम व्यक्ति के जीवन का वह भाग है जिस पर उसकी या फिर उसके परिवार की, समाज की और राष्ट्र की उन्नति निर्भर करती है। यह मानव जीवन का स्वर्णिम काल है जिसमें वह धर्म, अर्थ, काम इन तीनों पुरुषार्थों का यथोचित सेवन कर सकता है। यही वह आश्रम है जिसमें व्यक्ति धर्म, अर्थ और काम इस त्रिवर्ग का यथोचित सेवन कर सकता है गृहस्थ आश्रम में, ठीक है। तो इस प्रकार आप सिंपल सी परिभाषा लिखेंगे गृहस्थ आश्रम के बारे में, बाकी और भी जो आश्रम है उनके बारे में भी तैयार कर लेंगे। श्रेणी ये भी कभी कदार आने वाला क्वेश्चन हमेशा नहीं आता है, तो आप चाहे तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा परिचय जान लीजिए। प्राचीन काल मतलब कि दो चार पाँच सौ साल पहले की बात, आज से पचास पचास सौ दो सौ साल पहले की बात में, ठीक है। तो प्राचीन काल में व्यवसाय व्यवसायी जो लोग थे, बिजनेस जो करते थे, वो शिल्पकार लोग थे, ठीक है। ये अपने अपने व्यवसाय और शिल्प को एक निश्चित दिशा में विकसित और सुगठित कर, मतलब कि सुगठित किया था। मतलब कि जो बिजनेस मतलब कि जो व्यापार करते थे या फिर जो नौकरी करते थे, वो अपनी अपनी दिशा में अपने आप को विकसित कर रहे थे और एक अपना ऐसा मतलब कि एक अपना पूरा पैकेज बनाए थे, एकदम अच्छा, मतलब कि उनका जो जीवन है वो अच्छे से व्यतीत हो सके, ठीक है। उसे ही बोल रहे हैं कि वो विकसित और सुगठित किया था। उसकी सुरक्षा और उन्नति के लिए अपने अपने संगठन बने, अपने अपने संगठन बने या फिर बनाए। ऐसे संगठित व्यापारिक समूह को श्रेणी, निगम या निकाय कहा जाता है, ठीक है। ऐसे जो व्यापार लोग जो व्यापार करते थे, शिल्पकार थे, जो संगठन बनाए थे, उन्हीं के समूह को श्रेणी या फिर निगम या फिर निकाय कहा जाता है, ठीक है। इस प्रकार लिखेंगे इसकी परिभाषा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वरत्ता किसे कहते हैं? ये भी इतना महत्वपूर्ण है मेरे अकॉर्डिंग, बाकी आप चाहें तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर कर सकते हैं। मेरे इनको मेरे अनुसार तो ये इग्नोर ही कर दीजिए। तीर्थ वाला ये ऑप्शन पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तीर्थ जो शब्द है ये धार्मिक और आध्यात्मिक महत्व वाले स्थानों को कहते हैं, ठीक है। तीर्थ जो शब्द है इसका मतलब होगा धार्मिक और आध्यात्मिक महत्व वाले स्थानों को कहते हैं, जहां जाने के लिए लोग लंबी और अक्सर कष्टदायक यात्राएं करते हैं। इन यात्राओं को तीर्थ यात्रा भी कहते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसकी परिभाषा। उपनयन कई बार परीक्षा में आ चुका है, तो इस पर जरूर आपको फोकस कर लेना, ठीक है, उपनयन के बारे में, ठीक है। तो ध्यान से सुनेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, कई बार रिपीटेड भी है। तो हिंदू धर्म के सोलह संस्कार, ध्यान दीजिएगा, हिंदू धर्मों के सोलह संस्कारों में से दसवां संस्कार है उपनयन संस्कार। इस बात को ध्यान रखेंगे, हिंदू धर्म में सोलह संस्कार हैं जिनमें से दसवें नंबर का ये उपनयन संस्कार है। इसे यज्ञो पवित्र या जनेऊ संस्कार भी कहा जाता है। उप यानी पानस और नयन यानी ले जाना, अर्थात गुरु के पास ले जाने का अर्थ है उपनयन संस्कार। प्राचीन काल में इसकी बहुत ज़्यादा मान्यता थी, ठीक है। अब धीरे धीरे आप लोगों को मालूम है कलयुग लग गया, तो कलयुग में जानते हैं क्या ही हो रहा है, आप लोग समझ सकते हैं। तो इस प्रकार आप सिंपल सी परिभाषा लिखेंगे कि हिंदू धर्म के सोल सोलह संस्कारों में से दसवां स्थान है उपनयन संस्कार का, ठीक है। बस इतना लिख देंगे तब भी आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। बाकी आप लोग इसका जो मतलब है उप और नयन का अलग अलग लिख भी सकते हैं, ठीक है। उप का मतलब होता है पानस और नयन का मतलब होता है ले जाना, ठीक है, अर्थात गुरु के पास ले जाने का अर्थ उपनयन संस्कार कहलाता है, ठीक है। और इसका जो प्रसिद्धि थी, जो मान्यता थी, वो प्राचीन काल में बहुत ज़्यादा थी, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि सार्थवाह क्या है, ठीक है। ये क्वेश्चन भी इतना महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन फिलहाल क्वेश्चन आया तो थोड़ा बता ही दे रहे हैं, क्या बता ही जाए। सार्थवाह मंडली का प्रमुख था, मतलब कोई ग्रुप हो, ठीक है, कोई मान लीजिए कि एक राजनीति पार्टी होती है, उसमें का एक प्रमुख कोई ना कोई होता है, ठीक है, सेम उसी तरह है, ठीक है। तो सार्थवाह जो होता है वो मंडली का प्रमुख होता है, जिसे सार्थवाह के नाम से जानते हैं, जिसने आचरण के उचित नियमों का पालन किया। वैश्य प्रमुख रूप में कृषक, व्यापारी या जमींदार थे। या आप कह सकते हैं कि एक गांव है या फिर आप लोग जहाँ पर रहते हैं शहर है, तो उस गांव का एक प्रधान होता है, ठीक है, तो वही हो गया एक मुखिया, ठीक है, वही हो गया मुखिया, या फिर कई किसी भी पार्टी का कोई नेता एक मान लीजिए होता है, ठीक है, तो इसी को हम सार्थवाह कहेंगे। फिलहाल इतना महत्वपूर्ण नहीं, लेकिन परिचय जान लीजिए। अब आ जाएंगे हम खंडवा की ओर, जहाँ पर आपको लघु उत्तरीय टाइप के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जिनको हम आपको सिलेक्ट करा दे रहे हैं, वो प्रश्न आप जरूर पढ़ के जाएंगे। और दिशा निर्देश पूरी यहाँ पर दी जाएंगी। हर यूनिवर्सिटी के पैटर्न में क्वेश्चन तो सिमिलैरिटी मिलेगी, लेकिन जो कुछ मतलब उत्तर देने का तरीका है, कोई कहता है कि डेढ़ सौ शब्दों में दीजिए, कोई कहता है दो सौ में दीजिए, कोई लघु उत्तर में दस नंबर देता है, कोई पाँच नंबर देता है, कोई सात नंबर देता है। ये अलग अलग यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करता है, लेकिन जो क्वेश्चन होते हैं वो सिमिलर ही होते हैं, ठीक है। अगला बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन जो कि आपको तैयार करके जाना ही जाना है, गारंटी वाला क्वेश्चन जो कि फंसेगा फंसेगा परीक्षा में। पुरुषार्थ के महत्व की विवेचना कीजिए। पुरुषार्थ किसे कहते हैं, पुरुषार्थ कितने होते हैं, इसको तैयार कर लीजिएगा। आपके कम से कम पाँच से आठ नंबर फंस जाएंगे, क्योंकि ये क्वेश्चन कॉमन और आपके सिलेबस का एक टॉप लेवल का इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। तैयार जरूर करके जाएंगे, इसको नोट कर लीजिए तुरंत। इन सभी का उत्तर आपको क्वेश्चन में इंटरनेट पे मिल जाएगा, वहाँ पे सर्च करके पढ़ लीजिएगा उत्तर, ठीक है। प्राचीन भारत में कृषि पर प्रकाश डालिए, ठीक है। प्राचीन भारत जो पहले का भारत था उसमें कृषि के मामले में क्या होता था, ठीक है, उसके बारे में लिखिए। कहीं ना कहीं ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के लिए, और कई बार रिपीटेड भी है, जब सेमेस्टर प्रणाली नहीं चलता था तब भी प्रश्न आता था, ठीक है। बाकी आपके पास समय तो ज़रूर ध्यान रखेंगे, ठीक है। मंडल सिद्धांत ये आप इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ भी कर सकते हैं, ठीक है, ये मेरे अकॉर्डिंग महत्वपूर्ण नहीं है। मौर्य प्रशासन ये कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, तो मौर्य प्रशासन से जुड़ा क्वेश्चन फंस सकता है, तो इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। और चोल प्रशासन भी एक महत्वपूर्ण टॉपिक और महत्वपूर्ण क्वेश्चन दोनों है, तो इसको भी आप लोग ध्यान से तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। नालंदा विश्वविद्यालय जो कि मेरे अकॉर्डिंग मैंने जहाँ तक देखा है, जहाँ तक जानकारी, ये जिस भी मतलब कि जिस भी कोर्स में ये टॉपिक है नालंदा विश्वविद्यालय संबंधित, उसमें क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन है और हार्ड लेवल का है, मतलब एग्जाम के लिए, क्योंकि ये फंसता जरूर है परीक्षा में, हमेशा मैंने जब जब देखा है, ठीक है। नालंदा विश्वविद्यालय बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, तैयार जरूर करके जाएंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। प्रशस्त विवाह पर प्रकाश डालिए, ये मेरे अकॉर्डिंग इतना महत्वपूर्ण नहीं है, समय है तो पढ़ सकते हैं, बाकी आप इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। सभी का उत्तर आप जैसे कि ये प्रश्न का उत्तर जानना चाह रहे हैं नालंदा विश्वविद्यालय, आप इसको तुरंत जाइए गूगल पे, वहाँ पर आप लोग लिख पाएँ तो लिख पाइए, लिख पाए, नहीं तो आप लोग वहाँ पर जो सर्च वो बोलता नहीं कि बोलने वाला, ठीक है, वहाँ पर बोल सकते हैं कि नालंदा विश्वविद्यालय का परिचय, फिर नालंदा विश्वविद्यालय का वर्णन प्रकाश डालिए, ऐसा लिख देंगे तो आपको पूरा उत्तर मिल जाएगा, ठीक है। आज तो आजकल आप जानते हैं कि वॉइस का ज़माना है, तो आप लोग बोलकर भी आप लोग कुछ भी उत्तर मंगा सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये ज़रूरी होता है कि भैया महत्वपूर्ण प्रश्न, श्रेणी संगठन तथा कार्यों की विवेचना कीजिए, तो ये इतना महत्वपूर्ण मेरे अकॉर्डिंग नहीं है, तो आप इसे इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। बाकी प्रश्न पत्र में पूछा गया था तो आप पढ़ भी सकते हैं, आपकी इच्छा, बाकी इग्नोर भी कर सकते हैं। दीर्घ उत्तर में कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिनके बारे में हम जान लेते हैं। दीर्घ उत्तर में आप सभी को मालूम कि पाँच सौ शब्दों में उत्तर देना होता है, प्रति प्रश्न के लिए दस नंबर, कुछ यूनिवर्सिटियों में हालांकि बीस नंबर पंद्रह नंबर भी दिए जाते हैं, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन पे आपको ध्यान रखना। वर्ण व्यवस्था एक बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है जो कि अति लघु उत्तर में भी ऊपर पूछा गया था, यह देख लीजिए आपके दीर्घ उत्तर में पूछा गया। तो वर्ण व्यवस्था किसे कहते हैं, वर्ण व्यवस्था की जो उत्पत्ति हुई, कैसे हुई, और इसकी उत्पत्ति संबंधी कुछ सिद्धांत थे, ठीक है, कोई सिद्धांत थे, उनके बारे में आपको लिखना है, ठीक है। ये महत्वपूर्ण प्रश्न साबित हो सकता है आपके एग्जाम के लिए, तो इसको जरूर तैयार करके जाइएगा, अति लघु देर किसी न किसी में फंस जाएगा, ठीक है। अगला भैया प्रश्न है कि प्राचीन भारत में राज्य की उत्पत्ति के प्रमुख सिद्धांत, ये भी टॉप लेवल का ही क्वेश्चन है। देखिए ये बी ए फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर में भी आया था, ठीक है, क्वेश्चन, और ये फिफ्थ सेमेस्टर में भी पूछा गया। आप लोग सोच सकते हैं कितना महत्वपूर्ण है। वैसे कॉमन सा क्वेश्चन आपको वैसे भी जानना भी चाहिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर प्राचीन भारत लगा, इस बात को ध्यान रखेंगे, यानी कि पहले का भारत जो था उसमें राज्य की उत्पत्ति के जो सिद्धांत थे वो आपको लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नहीं हाँ ये इतने ही हैं, दो ही पूछे गए थे, मतलब दो ही प्रश्नों को उत्तर देना है, दो ही प्रश्न पूछे गए थे, ठीक है। हालांकि देख लेते हैं, क्या पता और भी क्वेश्चन हो, लेकिन इसमें दो ही दिख रहे हैं मुझको, आगे तो पीडीएफ खत्म है, देख लेते हैं। अच्छा तो डियर स्टूडेंट दो क्वेश्चन और थे, वही तो कह रहा था कि भाई चार क्वेश्चन दिए जाते जिसमें से बोला जाता दो का उत्तर दीजिए फिर एक का दीजिए, वही तो मैं सोच रहा था ये पे, जो पेज है ना ये इंक्लूड नहीं हुआ था उसमें, बाकी अगला क्वेश्चन है इसी दीर्घ उत्तर का कि सप्तांग सिद्धांत पर प्रकाश डालिए, ये मेरे अकॉर्डिंग महत्वपूर्ण नहीं है। अगला क्वेश्चन महत्वपूर्ण है लेकिन, ठीक है, आपकी परीक्षा में आए ना आए वो बात अलग की है, लेकिन कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, एग्जाम के नज़रिए से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा इसको ज़रूर तैयार करके जाएंगे कि प्राचीन भारतीय शिक्षा व्यवस्था पर प्रकाश डालिए। काफ़ी टॉप लेवल का, हाई लेवल का क्वेश्चन है मेरे नज़रिए से। बाकी मैं आपको बता दूं, ध्यान से सुन लीजिए आप सभी, इस model paper question paper में दिए गए सारे के सारे जो क्वेश्चन मैंने आपको बताया कि ये तैयार कर लीजिएगा, वो बहुत ही महत्वपूर्ण, उन पर ज़रूर आप फोकस करके जाएं। मुझे पूरा भरोसा है, यदि मान लीजिए कि आपका 75 नंबर का पेपर होता है तो इस model paper question paper से आपको करीब करीब 30 से 32 नंबर की ज़रूर हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। 30 उस नंबर का जो प्रश्न है इस वीडियो से आपके फंस जाएंगे परीक्षा में, 25-30 नंबर तो पक्का ही पक्का, बाकी ज़्यादा भी हो सकता है, तो आपकी इतनी तो हेल्प मिल ही जाएगी। बाकी आप लोग थोड़ा बहुत अपने हिसाब से मैनेज कर लीजिएगा, आपको पासिंग मार्क मिल जाएगा, ठीक है। जो छात्र पास ही होना चाह रहे हैं, बाकी जो छात्र टॉप करना चाह रहे हैं, अच्छे नंबर और भी ज़्यादा लाना चाह रहे हैं, तो वो लोग तो पहले से तैयारी कर रहे हैं, उनको तो अच्छे से पता ही होगा, ठीक है। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद। ये पेपर आपको व्हाट्सएप Telegram पे मिल जाएगा। जय हिंद।